Hello students, welcome to your own platform Great Genius. I am Sanjana and I am teaching your business studies. हमारा चैप्टर नंबर फाइव है, जो हमारी जो सीरीज़ चली हुई है वन शॉट रिवीजन की सीरीज़, उसमें हम आज करेंगे हमारा चैप्टर नंबर फाइव। आखिरकार आज हम करेंगे हमारे चैप्टर नंबर फाइव की फटाफट रिवीजन के कि हमने क्या क्या पढ़ा था। चैप्टर नंबर फाइव किसके बारे में है? EMERGING modes of business. इसमें हम पढ़ेंगे आखिरकार बिजनेस को करने के लिए कौन कौन से नए मोड्स हैं जो हमें हेल्प करते हैं हमारे बिजनेस को ग्रो करने में। पहला आ जाता है ई बिजनेस। ई बिजनेस एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर हम अपने बिजनेस के ट्रांजैक्शन करते हैं ऑनलाइन मोड पर। बिजनेस में क्या चीज़ें आ जाती हैं? दो चीज़ें आती हैं, industry and commerce. Industry and commerce में क्या आ जाता है? इंडस्ट्री वो चीज़ है जहां पर हम अपने फैक्ट्री में गुड्स को प्रोड्यूस करते हैं और उन गुड्स को प्रोड्यूस करने के बाद हम क्या करते हैं, कॉमर्स जिसमें हम ट्रेड करते हैं, उनको बाय करके उनको सेल कर देते हैं टू the end consumer, जिससे हमें क्या है, प्रॉफिट जनरेट होता है। जब ये सारी activities on the platform of computer network, जिसे हम इंटरनेट भी कह देते हैं, उसके ऊपर करते हैं अपने घर पर बैठे बैठे, तब उसको कह देते हैं इलेक्ट्रॉनिक बिजनेस, जिसको हम कहते हैं ऑनलाइन बिजनेस। घर पे बैठे बैठे ही चीज़ों को मंगवाना और उनकी पेमेंट कर देना। इसके अंदर हम गुड्स को ऑर्डर भी कर सकते हैं, रिसीव भी कर सकते हैं, उनकी डिलीवरी और उनकी पेमेंट भी की जाती है। नेक्स्ट आ जाएगा कि आखिरकार डिलीवरी और पेमेंट मैकेनिज्म कैसे पॉसिबल है। डिलीवरी करने के लिए डिलीवरी में दो चीज़ें आती हैं, गुड्स डिलीवर कैसे होती हैं। पहला आ जाता है immediate delivery of goods. Immediate delivery of goods का मतलब क्या है, हमने ऑर्डर कर दिया, पैसे कर, पैसे पे कर दिए, साथ के साथ हमें क्या है, एक्सेस हो जाता है टू the goods. इसमें आ जाएंगे सॉफ्टवेयर आ जाए, आ जाएंगे, ऑनलाइन क्लासेस आ जाएंगी। ऑन the other hand इस सेकंड आ जाता है जिनकी डिलीवरी क्या है, इमीडिएटली प्लेस नहीं की जा सकती है। उसमें आ जाएगा मोबाइल्स वगैरह, कार की जो है हम गुड्स कर देते हैं, उनका ऑर्डर कर देते हैं, लेकिन उनकी जो डिलीवरी है वो आफ्टर सम डेज की जाती है, जिन्हें हम कह देते हैं online transactions. On the other hand जो पेमेंट मैकेनिज्म है वो कैसे पॉसिबल होता है, जो बायर है वो पेमेंट करेगा कैसे, अपने क्रेडिट कार्ड का नंबर दे देगा बैंक को, और वो क्या करे अपनी उसकी जो उसने प्रोसेस की होता है ऑर्डर, उसके लिए उसकी जो भी पेमेंट बनती है वो उसे प्रोसेस कर देते हैं, आगे पे कर देते हैं। Made through the medium of internet, internet के थ्रू ही ये सारी पेमेंट्स की जाती हैं, जिसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र। ये पेमेंट्स क्या है, जब भी हम ऑर्डर करते हैं तब हमसे पूछा जाता है कि आप पेमेंट ऑनलाइन कैसे करना चाहते हैं, कैश ऑन डिलीवरी करना चाहते हैं। अगर आप ऑनलाइन पेमेंट करना चाहते हैं तो इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र की सहायता से क्या होगा कि वो ऑनलाइन पेमेंट में पूछेंगे Google Pay, Paytm, net banking, credit card, debit card, anything you want you can access are these steps to follow.
Mode delivery progress. Next क्या आ जाएगा, ई कॉमर्स। ई कॉमर्स क्या है, एक इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है जहां पर बाय एंड सेल किया जाता है गुड्स एंड सर्विसेज का, सारी कमर्शियल एक्टिविटीज इंक्लूडेड होती हैं। बाय एंड सेल किसका करेंगे हम, हर टाइप की एक्टिविटी का कर सकते हैं, whether it is an information, it is an good और एनी सर्विसेज। हम सब कुछ एक्वायर कर सकते हैं एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। अमेजन क्या है, एक ई बिजनेस है और जो उसमें वेरियस सेलर्स होते हैं वो क्या करते हैं, ई कॉमर्स करते हैं। क्यों? क्योंकि वो अपना गुड्स क्या है एक अमेजन के वेबसाइट पर डाल देते हैं। इसमें क्या है, हम गुड्स की इन्फॉर्मेशन भी ले सकते हैं, हम गूगल से इन्फॉर्मेशन लेते हैं और अपना ऑर्डर क्या है प्लेस कर देते हैं, डिलीवरी रिसीव करते हैं और क्या है हम कैश ऑन डिलीवरी भी कर देते हैं और ऑनलाइन पेमेंट, प्रीपेड पेमेंट भी कर देते हैं। आखिरकार ई बिजनेस और ई कॉमर्स में क्या डिफरेंस है? ई बिजनेस एक वाइड कॉन्सेप्ट है, ऑन द अदर हैंड जो ई कॉमर्स है वो उसका एक छोटा सा पार्ट है। ई बिजनेस के अंदर क्या है, कॉमर्स के साथ साथ जो सप्लाई चेन मैनेजमेंट है, एचआर मैनेजमेंट है, कस्टमर रिलेशंस है, प्रोसेस कैसे करने हैं गुड्स को, वो सारा इंक्लूडेड होता है। और ई बिजनेस में भी रिस्क ऑफ फेलियर ज़्यादा होता है। अगर एक पूरी वेबसाइट क्या है, अगर एक अमेजन पूरा डाउनफॉल में चला जाता है तो क्या है, बिजनेस का सारा रिस्क खत्म, बहुत ज़्यादा रिस्क बढ़ जाता है फेलियर होने का। ऑन द अदर हैंड जो ई कॉमर्स है उसमें सिर्फ ट्रेड किया जाता है और auxiliaries to trade services provide करवाई जाती हैं जो रिलेटेड होती हैं buying and selling of the goods and services from one place to another place that is taken on place of internet. Internet पर जो भी गुड्स एंड सर्विसेज का लेन देन किया जाता है उसको कह देते हैं ई कॉमर्स। और इसमें क्या है, रिस्क ऑफ फेलियर भी बहुत लो होता है as compare to e business. जो ई कॉमर्स है वो क्या है, सबसेट है ई बिजनेस का और ई बिजनेस क्या है, ई कॉमर्स का सुपर सेट है। नेक्स्ट आ जाता है कि स्कोप क्या है ई बिजनेस का। ई बिजनेस कहाँ कहाँ पर किया जा सकता है? ये बिजनेस टू बिजनेस भी किया जा सकता है, कंज्यूमर टू कंज्यूमर भी, बिजनेस टू कंज्यूमर भी और इंट्रा भी, विद इन द ऑर्गेनाइजेशन भी किया जा सकता है। पहला है business to business. Business to business कैसे करेंगे? अगर किसी प्रोड्यूसर को किसी सप्लायर से इंफॉर्मेशन चाहिए तो वो क्या करेगा, वहाँ से उसका कॉन्टैक्ट लेगा, नेट से उसका कॉन्टैक्ट लेगा और इंटरनेट से कॉन्टैक्ट लेने के बाद क्या, अगर उसको किसी रॉ मटेरियल की इंफॉर्मेशन चाहिए तो वो सप्लायर से कॉन्टैक्ट करके व्हाट्सएप करवा लेगा या फिर क्या कॉल करके कम्युनिकेशन करके वो अपनी सारी इंफॉर्मेशन को गैदर कर सकता है और अपने ऑर्डर को प्लेस कर सकता है फ्रॉम द सप्लायर। तो सप्लायर क्या है, डेमोज वगैरह, प्रोडक्ट्स की इमेजेस वगैरह क्या है प्रोड्यूसर को सेंड कर सकता है। जो एक बिजनेस हाउसेज है दूसरे बिजनेस हाउसेज से क्या है इंफॉर्मेशन को एक्सचेंज करवा रहे हैं, गुड्स एंड सर्विसेज को ले रही हैं, जो हेल्प है सिर्फ only with the help of e business. इसमें आ जाएगा एग्जांपल है अलीबाबा डॉट कॉम, जहाँ से क्या है बल्क में, जो क्वांटिटी, बल्क क्वांटिटी में क्या है प्रोडक्ट्स को मंगवाया जाता है। नेक्स्ट आ जाता है सी बी टू सी।
बी टू सी का मतलब है बिजनेस टू कंज्यूमर, जो हम जनरली करते हैं फ्लिपकार्ट अमेजन पर किया जाता है। हम क्या करते हैं, गुड्स को प्लेस करते हैं। अगर मैं कोई गुड को प्लेस करना चाहती हूँ, मैं कोई चीज़ खरीदना चाहती हूँ, मैं मान लो मैं मोबाइल खरीदना चाहती हूँ, तो मैं क्या करूँगी, अमेजन फ्लिपकार्ट पर जाकर क्या है मोबाइल को सर्च आउट करूँगी, जो मुझे पसंद आएगा मैं खरीद लूँगी, उसकी पेमेंट कर दूँगी और कुछ दिनों के बाद क्या है मेरे पास उसकी फिजिकल डिलीवरी आ जाएगी, जो मुझे क्या करती है बिजनेस से प्रोवाइड करवाई गई है। ये होता है business to end consumer. Consumer भी एंड होना चाहिए, ऐसा नहीं कि वो आगे किसी को सेल करे। अगर आगे वो किसी को सेल करेगा तो ये बिजनेस टू बिजनेस एक्टिविटी बन जाएगी। ये सिर्फ सेलिंग और ऑनलाइन एडवर्टाइजिंग, ये सिर्फ सेलिंग ही नहीं करता गुड्स की, बल्कि एडवर्टाइज करने में भी हेल्प करता है। इसके एग्जाम्पल क्या आ जाएंगे, अमेजन एंड फ्लिपकार्ट। नेक्स्ट है सी टू सी। आखिरकार सी टू सी क्या होता है? ऐसी एक एक्टिविटी जिसमें कंज्यूमर क्या है अपने सेकंड हैंड सामान को जो उसके लिए यूजफुल नहीं है वो दूसरे कंज्यूमर को बेच देता है। एक कंज्यूमर सेलर होता है, एक कंज्यूमर बायर होता है। कंज्यूमर सेलर क्या है, अपने नॉट यूजफुल जो सामान है उसको क्या है एक साइड पर डालेगा और जो दूसरे कंज्यूमर बायर है उसको बेच देगा। O L X is the best example for this C to C business. इसमें क्या है, कोई भी हमारा सामान जो हमारे लिए अभी यूज़फुल नहीं है हम उसके ऊपर डाल देते हैं और उसके प्रोज एंड कॉन्स भी सारे डिफाइन कर देते हैं। जो जिसे कंज्यूमर को नीड होती है वो वहाँ पर आके उस, उस सामान को खरीद लेता है। इसे कहते हैं हम सी टू सी। और मान लो नेक्स्ट क्या है, इंट्रा बी। इंट्रा बी क्या होता है, एक ऐसी एक्टिविटीज़ जो विद इन द ऑर्गेनाइजेशन की जाती है। अभी ऑर्गेनाइजेशन के अंडर हम कैसे ये बिजनेस एक्टिविटीज़ करेंगे, ई बिजनेस एक्टिविटीज़ कैसे करेंगे। बिजनेस में क्या है, बहुत सारे डिपार्टमेंट्स होते हैं। एडवर्टाइजिंग डिपार्टमेंट होता है, मार्केटिंग डिपार्टमेंट होता है, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट होता है, फाइनेंसिंग डिपार्टमेंट होता है। तो ये सारे डिपार्टमेंट्स क्या हैं, अलग अलग होते हैं। तो इन दोनों सारों की एक्टिविटीज़ को कनेक्ट करने के लिए क्या है, एक इंट्रानेट यूज़ किया जाता है जो प्राइवेट नेटवर्क होता है इंट्रा बी एक्टिविटीज़ में, जो हेल्प करता है एक ऐसा नेटवर्क एस्टेब्लिश करने में जो सीक्रेट होता है, एनक्रिप्टेड होता है, जिसका पासवर्ड एक्सेस सिर्फ एम्प्लॉयज़ के पास होता है, जो हेल्पफुल होता है उनको एक डिपार्टमेंट से सारी इंफॉर्मेशन दूसरे डिपार्टमेंट तक पहुंचाने में। आगे इसमें क्या आ जाता है, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क प्रोवाइड करवाया जाता है वर्क फ्रॉम होम करने के लिए। वर्क फ्रॉम होम मतलब क्या, ऑफिस में जाकर वो काम नहीं करता, बल्कि अपने घर पर बैठा बैठा ही उसे इंटरनेट के एक्सेस मिल जाता है, जिससे वो अपने घर से ही ऑफिस का काम कर सकता है। नेक्स्ट क्या आ जाएगा, बेनिफिट्स क्या है ई बिजनेस के। ई बिजनेस के बेनिफिट्स करने से हमें, ई बिजनेस करने से हमें क्या क्या फ़ायदे हैं। सबसे पहले हमें वर्ल्ड वाइड रीच मिल जाएगी, हम एक कंट्री से ना रहकर बल्कि बहुत सारी कंट्रीज में अपना काम कर सकते हैं। शॉर्टनिंग द सप्लाई चेन, पहले क्या होता था, प्रोड्यूसर से होलसेलर, होलसेलर से रिटेलर, रिटेलर से फिर कंज्यूमर तक आता था, कितनी बड़ी सप्लाई चेन हो जाती थी। लेकिन ई बिजनेस आने की वजह से क्या है, सीधा प्रोड्यूसर टू कंज्यूमर क्या है, सेल हो जाता है। हम क्या है, अमेजन से सीधा प्रोडक्ट मंगवा सकते हैं। तीसरा क्या है, इजी डिस्ट्रीब्यूशन प्रोसेस। इसमें हमें काफ़ी सारे ऐसे एम्प्लॉयज़ को मेंटेन नहीं करना पड़ता जो डिस्ट्रीब्यूशन में हमें हेल्प करते हैं, बल्कि क्या है, हम डिस्ट्रीब्यूशन सीधा प्रोड्यूसर्स टू कंज्यूमर्स भी भेज सकते हैं, कोई ऐसे डिस्ट्रीब्यूशन अथॉरिटी को लेके आने की ज़रूरत नहीं होती है।
Quick solution to doubts, अगर किसी भी कंज्यूमर को उसके प्रोडक्ट से रिलेटेड डाउट होता है, कोई भी क्वेश्चन क्वेरी अराइज होती है, तो वहाँ पर क्या है पोस्ट करके उसके साथ के साथ ही जो क्वेरी हैंडलिंग टीम होती है वो सारे उसके डाउट्स को ऑन द स्पॉट क्वालिफाई कर देती है। Easy to launch new product, अगर कोई नया प्रोडक्ट लॉन्च करना है तो ई बिजनेस की हेल्पफुल से क्या होता है, हम इजीली उसे लॉन्च कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि ऑनलाइन होने की वजह से क्या है, हम नेट पर एडवर्टाइज कर सकते हैं जिससे सारे कंज्यूमर्स को पता चल जाता है। ट्रेडिशनली बिजनेस में हम ऐसा नहीं कर सकते थे क्योंकि वहाँ पर क्या है, एक फिजिकल शॉप पर जाकर सभी को ऐसे नॉलेज प्रोवाइड करवाना ईजी नहीं होता था। ऑनलाइन की हेल्प से क्या है, हम सारे का सारा डेटा जो एडवर्टाइजमेंट है हमारे नए प्रोडक्ट की, उसके प्रोज एंड कॉन्स बेनिफिट्स कैसे यूज़ करना है, सारा हम कंज्यूमर्स तक प्रोवाइड करवा सकते हैं, सारी नॉलेज उन तक पहुंचा सकते हैं, जिससे हम अपने प्रोडक्ट की ईजिली लॉन्च कर सकते हैं। लेस पर्सनल कॉस्ट, एक जब एक कंप्यूटर चार एम्प्लॉयज़ का काम कर देता है, जिससे हमारा क्या है, एम्प्लॉयज़ की कॉस्ट कम आ जाती है। Saving of time, saving of time both business as well the consumer. Consumers के पास इतना टाइम नहीं होता कई बारी, जो ऑफिशियल्स होते हैं, जो प्रोफेशनल्स होते हैं कि वो जाकर अब मार्केट में लोकल, लोकल जाकर क्या करें, फिजिकली जाकर अपना सामान खरीद सके, तो उनका टाइम भी बचत होता है ई बिजनेस से। वो जब फ्री होते हैं, जब उनके पास टाइम होता है, वो घर पर बैठे ही उनको जो जिस चीज़ की नीड होती है उनको ऑर्डर प्लेस कर देते हैं और वो सामान उनके घर पर आ जाता है। लेस रिस्क इन पेमेंट, इसमें पेमेंट का रिस्क भी कम होता है क्योंकि हम क्या है, क्रेडिट कार्ड कंपनी की सहायता से क्या है, हम पेमेंट कर देते हैं, जिससे अगर पेमेंट हम हमारी कट जाती है तो हमारे पास प्रोडक्ट आएगा ही आएगा। In case we are not getting the product तो हम क्या है, वेबसाइट पर जाकर अपनी क्वेरी डाल सकते हैं कि हमारा प्रोडक्ट हमें डिलीवर नहीं हुआ है, बल्कि हमारे जो पैसे हैं वो कट हो चुके हैं। तब जाकर हमें क्या है, वो पूरी इन्फॉर्मेशन को गैदर करेंगे, चेकआउट करेंगे कहाँ पर काम मिसहैंडलिंग हुई है, तब जाकर हमारा क्या है, पेमेंट हमें वापस बैक रिसीव हो जाती है। Products and services available in remote areas, जहाँ पर मार्केट नहीं है वहाँ के लोगों को भी क्या है, ई बिजनेस की हेल्प से क्या है, प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज प्रोवाइड करवाए जा सकते हैं। नेक्स्ट क्या है, ट्रेडिशनल बिजनेस और ई बिजनेस में डिफ्रेंसिएशन क्या है। ट्रेडिशनल बिजनेस का फॉर्मेशन करना डिफिकल्ट हो जाता है क्योंकि उसके बिल्ड सेटअप करना पड़ता है, लेकिन ई बिजनेस में ईजी होता है, हमें सिर्फ वेबसाइट सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट करना पड़ता है। और फिजिकल प्रेजेंस, ट्रेडिशनल बिजनेस में क्या है, एक फिजिकली शॉप होना बहुत ज़रूरी है, बल्कि ई बिजनेस में फिजिकली शॉप होना ज़रूरी नहीं है। ये बस हमारी इच्छा है, अगर हम ऑफिस खोलना चाहते हैं तो हम खोल सकते हैं, अदरवाइज ऐसी कोई नीड नहीं है। Cost of setting up, traditional business में कॉस्ट थोड़ी ज़्यादा होती है as compare to as compare to the e business. क्यों? क्योंकि इसमें बिल्डिंग होती है, मैन मनी सब कुछ लगाना पड़ता है ट्रेडिशनल बिजनेस में। ऑन द अदर हैंड जो ई बिजनेस है वहाँ पर हमें बिल्डिंग बनाना नहीं पड़ता, बल्कि वेबसाइट लगानी पड़ती है, सिर्फ उसके लिए हमें मनी देनी पड़ती है। डीलिंग टाइम, कंज्यूमर्स के साथ डील करने में जो टाइम लगता है ट्रेडिशनल बिजनेस में ज़्यादा लगता है, बल्कि क्योंकि वहाँ पे फेस टू फेस इंट्रैक्शन होती है। ऑन द अदर हैंड जो ई बिजनेस है वहाँ पर डीलिंग टाइम कम होता है। Length of the business cycle, business cycle एक ऐसी साइकिल होती है जहाँ से हम रॉ मटेरियल खरीदते हैं, रॉ मटेरियल को फिनिश्ड गुड्स में एक्सचेंज करने के बाद उसके बाद हम सेल करते हैं, सेल करने के बाद क्रेडिट सेल करेंगे या क्रेडिट कैश सेल करेंगे। अगर कैश सेल करते हैं तो ऑन द स्पॉट हमारी बिजनेस साइकिल वहीं पर ख़त्म हो जाती है। अदरवाइज क्या है, क्रेडिट सेल करते हैं तो हमारा टाइम जो फिनिश्ड गुड्स के बेचने के बाद जो हमारा पैसा है वहाँ पे लॉक हो जाता है, तो उसकी वजह से क्या है हमारी बिजनेस साइकिल बहुत लंबी हो जाती है। ऑन द अदर हैंड जो ई बिजनेस है वहाँ पर शॉर्टर हो जाती है, क्योंकि साथ के साथ जैसे ही गुड्स डिलीवर किए जाते हैं साथ के साथ ही पेमेंट आ जाती है, या तो कैश ऑन डिलीवरी या प्रीपेड पेमेंट की जाती है। Opportunity for interpersonal touch, in traditional business there is more opportunity because face to face connection होता है, इंट्रैक्शन होती है between the shopkeeper and businessman and the consumer. On the other hand e business में ऐसा कोई एज सच कोई इंट्रैक्शन नहीं होती है। Global reach, global reach in the traditional business कम होती है क्योंकि हम एक जगह पर अपनी शॉप खोल के बैठे हैं तो हम सारी जगह पर रीच आउट नहीं कर सकते हैं। लेकिन ई बिजनेस में क्या है, हमारी एक वेबसाइट है जो अवेलेबल करवाई करवाई जा सकती है आउटसाइड द कंट्री ऑल्सो। हम अपनी कंट्री के अंदर भी वेरियस जगह पर जा जाकर भी हम अपनी क्या है वेबसाइट को अवेलेबल करवा सकते हैं, और क्योंकि ये तो ऑनलाइन है, जिसके पास इंटरनेट का एक्सेस होगा वो वेबसाइट को भी एक्सेस कर सकता है। गवर्नमेंट पैट्रोनेज, जो गवर्नमेंट है वो ज़्यादा हेल्पफुल किसको है, ई बिजनेस को ज़्यादा सहायता प्रोवाइड करवाती है, क्योंकि उससे क्या है आईटी सेक्टर इंक्रीज हो रहा है। On the other hand traditional business को इतनी गवर्नमेंट की सपोर्ट नहीं मिलती है। नेक्स्ट क्या है, मीनिंग ऑफ आउटसोर्सिंग। आउटसोर्सिंग आखिरकार क्या होता है, एक ऐसी बिजनेस एक्टिविटीज़ हैं, कुछ हम जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो कुछ एक्टिविटीज़ क्या है बाहर से सर्विसेज को प्रोवाइड करवा लेती हैं, बिजनेस कुछ अदर बिजनेस हाउसेज से क्या है सर्विसेज प्रोवाइड करवा लेती हैं ताकि उनका जो बिजनेस है अच्छे से रन हो सके, स्मूथली रन हो सके, प्रॉफिट इंक्रीज हो सके और उनको स्पेशलाइजेशन की जो बेनिफिट्स है वो भी अवेलेबल हो सके। इंडियन कंपनीज हैं जो क्या है ये सर्विसेज प्रोवाइड करवाती हैं, इन्फोसिस हो गया, विप्रो हो गया एंड जेनपैक्ट हो गया। अब आखिरकार क्या क्या एक्टिविटीज, एक्टिविटीज़ हैं जो एक बिजनेस में की जाती हैं, प्रोडक्शन, बाइंग एंड सेलिंग। जो ये तीन चीज़ें हैं वो जो बिजनेस है वो अपने ही अपने बिहाफ पर करता है, खुद ही करता है, वो किसी और से नहीं करवाता है। लेकिन arrangement of finance, advertisement, correspondence and the collecting that after sale services provide करवाने कंज्यूमर्स को, वो सोचता है या तो मैं खुद करवा दूँ या किसी आउटसाइड द ऑर्गेनाइजेशन से करवा दूँ। अगर वो चाहे तो अपनी कॉस्ट को बढ़ाना चाहते तो वो खुद करवा सकता है, अगर कॉस्ट को कम करना चाहता है तो वो आउटसाइड द सर्विसेज क्या है आउटसाइड द ऑर्गेनाइजेशन भी प्रोवाइड करवा लेता है, जिससे क्या है क्वालिटी सर्विस उन्हें मिल जाती है। नेचर ऑफ बीपीओ, आखिरकार बीपीओ की इंपॉर्टेंस क्या है, इससे क्या है हमारे जो सर्विसेज हैं वो आउटसाइड द ऑर्गेनाइजेशन अवेलेबल होती हैं, जो सर्विसेज स्पेशलाइज नेचर में होती हैं और वो क्या है हम एक फ़ीस पे कर देते हैं और हमारी जो कॉस्ट है वो कम आ जाती है। स्पेशलाइज सर्विसेज हमें कैसे मिलती हैं, क्योंकि हमारे जो हम जिससे हम ऑर्गेनाइजेशन से हम एक्सपर्ट्स से ले रहे हैं जो सर्विसेज, वो एक्सपर्टाइज होती है उनके पास, उनकी एक स्पेशल नॉलेज होती है एक फील्ड में, जिससे वो वेरियस उनके एक्सपीरियंस होने की वजह से क्या है वो हमारी हेल्प कर देते हैं।
चीपर सोर्स ऑफ सर्विसेज, अगर हम अपनी कंपनी में खुद ही एक ऑफिस मेंटेन करते हैं जो सारे डिपार्टमेंट्स के लिए अलग-अलग करते हैं तो हमारी कॉस्ट क्या इंक्रीज हो जाती है, फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट डल जाती है। ऑन द अदर हैंड अगर हम किसी एक ऐसी वेल एस्टेब्लिश्ड कंपनी से क्या है सर्विसेज को गेन करते हैं जो हमें हेल्प करती है हमारी कॉस्ट को कम करने के लिए। Increase in the efficiency of user, जो भी यूजर्स होते हैं उनकी एफिशिएंसी इंक्रीज करती है। क्या क्या यूजर्स होते हैं, कस्टमर्स होते हैं, सप्लायर्स होते हैं, एम्प्लॉयज़ होते हैं, शेयर होल्डर्स होते हैं, जो एक्चुअल ओनर्स होते हैं। तो उनका जो मेन फोकस है उनकी मेन एक्टिविटीज़ पर रहता है, ना कि छोटी छोटी एक्टिविटीज़ पर रहता है। नेक्स्ट आ जाता है नीड। आखिरकार बीपीओ की ज़रूरत कैसे पड़ी? गुड क्वालिटी सर्विसेज को प्रोवाइड करवाने के लिए हमें बीपीओ की ज़रूरत पड़ी। और जो हमारे जो फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट में क्या है, जो हमारा फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट डल रहा है काफ़ी टाइम लंबे समय के लिए हमारा जो पैसा लॉक हो रहा है उसको अवॉइड करने के लिए हम बीपीओ की सर्विसेज ले लेते हैं। और अगर हमारा बिजनेस, हम चाहते हैं कि हमारा बिजनेस अच्छे से स्मूथली रन करे, कॉस्ट कम पड़े, अच्छे जो मेन कोर एक्टिविटीज़ एरियाज हैं हम उस पर फोकस करें rather than going to the some small area, तो उसकी वजह से क्या है हम बीपीओ को असाइन कर लेते हैं। नेक्स्ट क्या है, टाइप्स क्या हैं आउटसोर्सिंग सर्विसेज के। बीपीओ के कुछ टाइप्स हैं, फाइनेंशियल सर्विसेज है, एडवर्टाइजिंग सर्विसेज हैं, courier services and the customer support services है। फाइनेंशियल सर्विसेज क्या होती हैं, एक ऐसी सर्विसेज होती हैं जो हेल्प करती हैं फाइनेंस को मैनेज करने में। कौन सी कंपनीज है जो टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज है, बैंक है, कमर्शियल बैंक्स है, वो हेल्प करते हैं हमें फाइनेंस को मैनेज करने में। इसमें पहले आ जाती है फैक्टरिंग फैसिलिटी। फैक्टरिंग फैसिलिटी इसलिए प्रोवाइड करवाई जाती है ताकि हमारा जो डेट कलेक्ट करने का टाइम पीरियड है वो कम हो जाए। जब भी डेट कलेक्ट करने का टाइम पीरियड आएगा वो सीधा जो फैक्टर होता है उसके पास चला जाएगा और फैक्टर हमें एडवांस पेमेंट कर देगा। क्या करते हैं, कंपनी कंपनी से बाय करता है डेटर, और जो डेटर है जब टाइम पीरियड करने, जब टाइम पीरियड क्या है लैप्स हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, तब क्या करेगा वो फैक्टर के पास पेमेंट कराएगा। लेकिन फैक्टर क्या है उसमें से अपनी पेमेंट पहले ही काट लेता है और रेस्ट ऑफ द पेमेंट क्या है अपनी कंपनी को दे देता है। जो पेमेंट वो कट करता है उसे हम कमीशन कह देते हैं। नेक्स्ट आ जाती है merchant facility. Mainly merchant facility एक कमर्शियल बैंक ही प्रोवाइड करवाते हैं, whether it is a private और अ पब्लिक बैंक। वो बैंक जो मर्चेंट फैसिलिटी प्रोवाइड करवाई जाती है वो एक कंपनी के शेयर्स एंड डिबेंचर को मार्केट में लेकर आने के लिए प्रोवाइड करवाई जाती हैं। इनमें क्या क्या आ जाता है, प्रोस्पेक्टस की जो प्रिंटिंग होती है उसमें क्या स्टेटमेंट्स आएंगे, कौन से हमें रूल्स एंड रेगुलेशंस ऐड करने हैं, कौन सी इन्फॉर्मेशन ऐड करनी है, वो सारी मर्चेंट बैंक हेल्प करता है, क्या उसने अंडरराइट करना है शेयर्स को। ये सारी मर्चेंट फैसिलिटी क्या है प्रोवाइड करवाई जाती है बाय द कमर्शियल बैंक्स। कोई भी कमर्शियल बैंक हो सकता है, whether it is a private और अ पब्लिक बैंक। नेक्स्ट आ जाता है एडवर्टाइजमेंट सर्विसेज। अगर किसी भी कंपनी को क्या है ज़्यादा प्रॉफिट चाहिए उसके लिए ज़्यादा सेल भी करना चाहिए। अगर सेल करना पड़ेगा तो उसे अच्छे से एडवर्टाइज करना पड़ेगा, जिससे क्या है अपने प्रोडक्ट की नॉलेज क्या है मार्केट में कंज्यूमर्स तक पहुंचा सके। तो ऐसा क्या है ये कंपनी खुद भी कर सकती है, लेकिन अगर वो खुद करती है तो एक तो एडवर्टाइजमेंट अच्छी क्वालिटी की नहीं होगी, दूसरा उसकी कॉस्ट बढ़ जाएगी। इन दोनों क्या है लिमिटेशंस को दूर करने के लिए वो एक ऐसी कंपनी को हायर करती है जो उस एडवर्टाइजमेंट सर्विसेज प्रोवाइड करवाती है। कौन सी कंपनी है, मॉडर्न स्कूल हो गया, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा और मिंत्रा आ जाएगा।
नेक्स्ट आ जाएगा हमारे पास कुरियर सर्विसेज। कुरियर सर्विसेज पहले क्या होता था कि हम कुरियर सर्विसेज को लेने के लिए अगर हमें कोई लेटर भेजना है, कोई डॉक्यूमेंट भेजना है, कोई पार्सल सेंड करना है, तो हम क्या पोस्ट ऑफिस जाते थे, वहाँ पर जाके एनवलप ले लेते, उस पर अपना नाम एड्रेस लिखते जहाँ पर भेजना है, एड्रेस का एड्रेस लिख देते थे, जो हेल्प करता था हमें एक प्लेस से दूसरे प्लेस तक अपने सामान को पहुंचाने में। लेकिन अब क्या है, कुछ ऐसी कंपनीज ओपन अप हो चुकी हैं जो हमें हेल्प करती हैं कुरियर में। अगर हम ऑनलाइन अपना ऑर्डर प्लेस करते हैं तो क्या हमें सीधी फ्लिपकार्ट देने आते हैं? नहीं, उसके अंडर क्या है, कुछ ऐसी कंपनीज उन्होंने असाइन की होती हैं जो हेल्प करती हैं उस कंपनी को कुरियर सर्विसेज को प्रोवाइड करवाने के लिए, जिसने अल्टीमेट एंड कंज्यूमर तक गुड्स प्रोवाइड करवाती हैं। ये कंपनीज क्या हैं, कमीशन को कमीशन लेती हैं सर्विसेज प्रोवाइड करवाने के बदले में, और एट द एंड क्या है, वो एड्रेसी को जाकर अपना पार्सल सेंड कर देती हैं, जैसे हम रिसीव करते हैं फ्लिपकार्ट में। आप आगे से ध्यान रखना, जब भी आपको फ्लिपकार्ट पर, अमेज़न पर, मिंत्रा पर, कहीं पर भी ऑनलाइन आप अगर कुछ भी प्रोसेस करते हो ऑर्डर, तो आपके पास एक मैसेज आता है, वहाँ पर देखना ई कॉम लिखा है, ब्लू डार्ट लिखा है, तो ऐसे कंपनीज का क्या है नाम लिखा होता है कि ये इस कंपनी का ये एम्प्लॉय आपके पास क्या है आप अभी ऑर्डर देने आ रहा है। नेक्स्ट आ जाएगा customer support services. Customer god होता है हमारे बिजनेस के लिए, अगर कस्टमर हैप्पी है तो बिजनेस की ग्रोथ अल्टीमेटली होगी ही होगी। We love customers. Her business को चाहिए कि उसका पास कस्टमर्स बढ़ते ही बढ़ते आए, लेकिन कस्टमर बढ़ेंगे कैसे? उनको अच्छे क्वालिटी के गुड्स का गुड्स प्रोवाइड करवानी पड़ेंगी, उनको रिलायबल जो यूजेबल हो, अच्छी उनकी केयर हैंडलिंग हो, आफ्टर सेल सर्विसेज प्रोवाइड करवानी पड़ती हैं। तो इन आफ्टर सेल सर्विसेज को प्रोवाइड करवाने के लिए कुछ कंपनीज हैं, फ्यूजन कंपनी है जो ग्लोबली क्या है कस्टमर सपोर्ट सर्विसेज प्रोवाइड करवाती है, होम डिलीवरी प्रोवाइड करवाती है गुड्स की, और उनकी आफ्टर सेल सर्विसेज भी प्रोवाइड करवाती है, जिससे क्या है कस्टमर्स का फेथ कंपनी में बढ़ता ही चला जाता है। नॉलेज प्रोसेसिंग आउटसोर्सिंग, आखिरकार बीपीओ के बाद केपीओ आता है। केपीओ में ऐसी क्या चीज़ अलग है जो बीपीओ से उसे डिफ्रेंशिएट करती है? बीपीओ क्या है, एक प्रोसेसिंग यूनिट था, लेकिन केपीओ में क्या है, एक स्पेशलाइज्ड नॉलेज है, हाई एंड नॉलेज इसमें कन्वर्ट की जाती है, जो क्या है एक बिजनेस हाउस क्या है जो नॉलेज प्रोवाइड करवाता है दूसरे बिजनेस को, related to research, techniques, technology, market research, pharmaceuticals, जहां पर हाई एंड नॉलेज की ज़रूरत होती है। ये क्या करती हैं, ये हाई एंड नॉलेज क्या प्रोवाइड करवाते हैं फ्रॉम आउटसाइड द ऑर्गेनाइजेशन, कोई दूसरी ऑर्गेनाइजेशन उन्हें प्रोवाइड करवाती है ताकि उनका बिजनेस अच्छे से रन हो सके, कॉस्ट इफेक्टिवली मिनिमम हो सके। क्यों? ताकि इनमें क्या क्या एक्टिविटीज़ आ जाती है, focus is a knowledge expertise, knowledge उनके पास ज़्यादा होती है, इंग्लिश स्पीकिंग अच्छे, पॉजिटिव एटीट्यूड होता है और उनके पास वर्क एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा होता है। आखिरकार केपीओ लाने की ज़रूरत क्या पड़ी? बीपीओ का देखा का देखा था कि हमने गुड क्वालिटी चाहिए, केपीओ में देखेंगे कि हमें क्या चाहिए, क्या है। पहले तो बात क्या है, कोर स्पेशलाइजेशन जो एरियाज है वहाँ पर हमें ज़रूरत पड़ती है केपीओ की, जहाँ पर हमें डीप नॉलेज की ज़रूरत पड़ती है वहाँ हम केपीओ को लेकर आते हैं। कॉस्ट जहाँ पर हम चाहिए कि हमारी कॉस्ट मिनिमम और एफिशिएंसी इंक्रीज हो, तब हम केपीओ को लेके आते हैं। अगर केपीओ लेकर आते हैं तो हम, हम क्या है दूसरी कंपनीज के साथ अलायंस कर लेते हैं, कुछ एक्टिविटीज़ वो प्रोवाइड करवाती हैं जिससे हमारे बिजनेस की अल्टीमेट ग्रोथ हो सकती है, क्योंकि हमारे हमें क्या है क्वालिटी सर्विस मिल जाती है। Fill up through economic development, अगर बिजनेस की ग्रोथ होगी, बिजनेस का प्रॉफिट होगा, उसका कुछ पार्ट क्या है गवर्नमेंट के पास जाएगा, जिससे क्या इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो जाता है, वो टैक्स क्या है इकोनॉमी वेलफेयर के लिए लग जाता है, इंफ्रास्ट्रक्चर में लग जाता है। नेक्स्ट आएगा कि इन फीचर्स क्या है केपीओ के। केपीओ क्या है, बीपीओ के अपवर्ड शिफ्ट है, एक स्टेप आगे है। केपीओ में क्या है, बिजनेस नहीं बल्कि नॉलेज को इंक्लूड किया जाता है। केपीओ में क्या एक्सपर्टाइज नॉलेज लगते हैं instead of getting a process knowledge. Process का इसमें कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ उसमें माइंड में जो उनके पास एक स्पेशलाइज डीप नॉलेज है वो अपनी एम्प्लॉय कर देते हैं। ये एक आउटपुट है बीपीओ का। अगर बीपीओ आया तभी केपीओ आया था, अदरवाइज नहीं आ सकता था, क्योंकि बिजनेस प्रोसेसिंग करने के बाद ही हमें पता चला कि हमें नॉलेज की भी बहुत ज़रूरी है। It provides all non core activities. It has no predetermined process to reach a conclusion. इनके पास कोई ऐसा प्री डिटरमाइंड प्लानिंग नहीं होता कि हाँ हमें अगर कंक्लूजन पर जाना है तो हमें ऐसे प्लान करके ही चलना पड़ेगा। ऑन द स्पॉट जैसे उनके पास एक्सपर्टाइजेशन होती है, जैसे उनके पास स्किल्स होती हैं, वो अपनी एम्प्लॉय कर देती हैं और एक कंक्लूजन पर चले जाते हैं। ये क्या एक अल्टरनेटिव एक करियर पाथवे है जो हमें हेल्प करता है हमारी education को आगे लेके जाने में। आखिरकार बीपीओ और केपीओ में क्या डिफ्रेंसिएशन है? बीपीओ क्या एक कॉन्ट्रैक्ट है जिसमें हम क्या है एक कंपनी क्या दूसरी कंपनी के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर लेती है कि आप हमें कुछ सर्विसेज प्रोवाइड करवाओगे। लेकिन केपीओ में क्या है, वो उस कॉन्ट्रैक्ट में होने के साथ साथ क्या है एक डाटा है जो ड्राइव करती है, दूसरों को प्रोवाइड करवाती है, क्या गैदरिंग करती है इन्फॉर्मेशन को, उसको मैनेज करती है, उसको अच्छे से एनालाइज करती है, इंटरप्रेट करती है, फिर जाकर वो कंपनी को प्रोवाइड करवाती है। बीपीओ में क्या है, सिर्फ एक अच्छी क्या अच्छी बेसिक कंप्यूटर स्किल्स होनी चाहिए और गुड कम्युनिकेशन स्किल्स होनी चाहिए। On the other hand KPO में क्या है, उसके पास स्पेशलाइज्ड नॉलेज होनी चाहिए जिससे वो क्या है बिजनेस को अच्छे से ग्रो कर सकता है। क्या क्या इसमें सर्विसेज होती हैं? बिजनेस में क्या है, लो एंड सर्विसेज आ जाती हैं, इसमें क्या आ जाएगा, फाइनेंशियल सर्विसेज आ जाएंगे, advertisement services, courier services and customer support services आ जाएंगी। लेकिन नॉलेज प्रोसेसिंग आउटसोर्सिंग में क्या है, हाई एंड सर्विसेज आती हैं जो रिलेटेड टू एक पर्टिकुलर फील्ड से होती है, रिसर्च से रिलेटेड होती है, फार्मास्यूटिकल्स हो गए, जहाँ पर हमें डीप नॉलेज, हाई नॉलेज की ज़रूरत होती है। एम्प्लॉयज़, अगर अगर मान लो बीपीओ क्या एक प्रोसेसिंग यूनिट है और वहाँ पर क्या है इतनी नॉलेज भी रिक्वायर्ड नहीं है, तो वहाँ पर एम्प्लॉयज़ भी इतने वेल क्वालिफाइड नहीं होते। On the other hand KPO वहाँ के एम्प्लॉयज़ क्या है वो वेल क्वालिफाइड होते हैं और उनको पता होता है कि हमें काम कैसे करना है, उनके पास एक स्पेसिफाइड एक्सपर्टाइजेशन होती है उनके एक वेरियस फील्ड में। एक्सपर्टाइज इन प्रोसेस, अगर बीपीओ करते हैं उसमें क्या है एक्सपर्टाइज होनी चाहिए हमें प्रोसेस के अंदर कैसे प्रोडक्शन करनी है, कैसे उसको कैसे प्रोडक्ट प्रोड्यूस किया गया प्रोडक्ट हमें मार्केट में लेकर जाना है और कैसे हमें अपने कस्टमर्स को रिटेन करना है। ऑन द अदर हैंड जो केपीओ में है नॉलेज के ऊपर एक्सपर्टाइज होती है, उनको पता है कि हमें कैसे नॉलेज एक्वायर करनी है, कहाँ से हमें नॉलेज लेकर अपने अच्छे से उनको इन्फॉर्मेशन को अच्छे से रिसर्च करनी है, उसकी गैदरिंग करके उनको अच्छे से एनालाइज करके फिर हम रॉ फॉर्म को फाइनल डेटा में ड्राइव करके कंपनी को प्रोवाइड करवाते हैं। जो बीपीओ है वो रिलाइज करता है कॉस्ट आर्बिट्रेज पर और जो केपीओ है वो किस पर रिलाई करता है, नॉलेज आर्बिट्रेज पर। इसके साथ ही हमारी जो ये रिवीजन सीरीज है चैप्टर नंबर फाइव की वो ख़त्म होती है। आप इसे अच्छे से पढ़ना, अच्छे से रिवाइज करना, अगर कुछ भूल गए हैं तो दोबारा से देखना। तब तक till then take care and good bye.